हमास चीफ को अब तक का सबसे बड़ा नुकसान पहुँचा है यह उसका परसनल नुकसान है क्योंकि इस्रेल और हमास की जंग में हमास चीफ के बेटों की मौत हुई है एक नहीं, दो नहीं, तीन तीन बेटे, एक साथ मारे गए है हमास चीफ के इस्माइल हानिया जिसके बेटों की मौत हुई है आपको हम बताएं इस्माइल हानिया के पोते की, पोतियों की और बेटी तक की मौत इसी युद में अब तक हो चुकी है इसके अलावा है इसमाइल आनिया के कई रिष्टदार ऐसे हैं जो इसी युद में मौत के घाट उतारे जा चुके हैं अब इसमाइल आनिया ये कह रहा है कि बाकाइदा उसके बेटों की जो मौत हुई है वो प्लान थी देखकर अटैक किया गया है जबकि इसरेल का ये कहना है कि उसके जो बेटे वो आतंकवादी थे और कुछ बड़ी प्लानिंग की जा रही थी अब ये जो पूरा मामला है बेटों की मौत को लेकर अब वो इमोशनल काट भी खेलने की कोशिश कर रहा है फिलस्तीन के नागरिकों को घाजा के नागरिकों को ये बताने की कोशिश इसमाईल हानिया की तरफ से की गई है कि कैसे खून सिर्फ घाजा में जो लोग रह रहे हैं उनके परिवारों का नहीं बह रहा है उन्हें ही नुकसान नहीं पहुँच रहा है या उन्हें ही सिर्फ जो लोग उनके नहीं मारे जा रहे हैं बलकि खुद इसमाइल हानिया के परिवार के लोग भी शहादत दे रहे हैं इसी शब्द का इस्तमाल किया गया है स्माइल हानिया की तरफ से, हालाकि एक रेपोर्ट ये भी दावा कर रही है कि स्माइल हानिया के बेटे गाड़ी में बैटकर कहीं जा रहे थे ईद मनाने के लिए, और जिस राके से उनकी गाड़ी गुजर रही थी, वो इसरेल के हो गया और यही वज़न रही कि उसके बेटों की मौत हो गई लेकिन एक इंटिवियू में खुद इसमाइल हानिया की तरफ से यह बात बताई गई है कि उसके बेटों के हत्या की गई है और यह इसरेल की तरफ से की गई है और उसने यह कहा कि येरुशलम को बचाने के लिए अल-अक्सा मस्जित को बचाने के लिए कैसे उसका परिवार शहादत दे रहा है और गाजा के तमाम लोगों की तरह इस वक्त इसमायल हानिया भी डोरा है यह हर बात का जिक्र उसने इंट्वियू में किया टेलिफोनिक इंट्वियू में उसने ये बात भी कही कि इसरेल ये सोचता है कि गाजा के जो बड़े नेता हैं जो हमास के बड़े नेता हैं उन्हें परसनल नुकसान पहुंचा कर उनके अपनों को टागेट करके वो उन्हे इस युद्ध में और हमले करने से रोग सकता है या फिर उनकी जो मांगे हैं वो कुछ कम हो जाएंगे लेकिन ये समझले इसरेल के ऐसा नहीं होने बाला है हमारी जो मांग है हम उस पर डटे रहेंगे और एक इंच भी उससे पीठे नहीं हटने वाले हैं देखें आपको बता से इसरेल के ओपर उन सब का मास्टर माइंड भी वो है हालांकि वो खुद गाजा में नहीं रहता है कतर में रहता है जैसे उसे अमास प्रमुक बनाये गया था तुरंत उसने कतर का रुक कर लिया था कई देशों की वो यात्रा कर चुका है लेकिन गाजा में इस वक्त मौत हुई है तब इसमाईल हानिया की तरफ से कहने की कोशिश की गई है कि मेरे अपने भी ठीक वैसे ही मर रहे हैं जैसे एक आम फिलिस्तिनी तो उनकी संक्या तो 3,035 सो ही बताई जाती है लेकिन इसके अलावा जो आम फिलिस्तिनी है गाजा पट्टी में रहने वाले लोग हैं उनकी मौत हो रही है अभी भी ये युद्ध थम नहीं रहा है अब हमाज को और कितना नुकसान पहुंचता है या इसमाईल हानिया को प झालब ये ये ये